नमस्कार नवभारत टुडे में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ व्यांका से भारतिय बैंकों को हजारो करोर का चूना लगाने वाला फरार कारोबारी नीरव मोदी देश में नहीं बलकि परदेश में भी अपने चलवे बिखे रहा है ऐसा हम इसले कह रहे हैं क्योंकि देश को लूटने के बाद ये भगोडा नीरव मोदी परदेश में भी ठगी करने से बास भी आ रहा ताजमामा हॉंक कॉंग में कनाडा मुल के एक अधनिवासी का है जिसे नीरव मोदी ने नकली हीरे की अंगूठी बेच दी 36 वर्षे पॉल एलफॉन्जो ने वारूप लगाया कि उन्हें अपनी मंगीतर के लिए अंगूठी खरी दे थी और नीरव उन्हें 2 लाख डॉलर की अंगूठी बेचने के लिए तैयार हो गया और उसे अंगूठी भी बेच दी एक अखबार की रिपोर्ट की माने तो ठगे गए शक्स ने बताया कि वे नीरव से कई बार मिला और उसका अच्छा दोस्त बन गया तब नीरव ने उसे अपने बारे में सब कुछ बताया जिससे पॉल को उस पर भरोसा हो गया जब शक्स को मालूम ही हुआ कि नीरव हीरा कारोबारी है तो अड़ों ने उससे अपनी मंगेतर के लिए अंगूठी खरीदने की बात कही नीरव ने कहा कि उसकी कमपनी दुन्या की सबसे खूपसूरत और महंगी अंगूठिया बनाती है साथ ही नीरव ने अंगूठियों के असली होने के सर्टिफिकेट की बात भी कही फिर क्या था पॉल ने भी उस पर भरोसा कर लिया और अंगूठी की पूरी कीमा चुका दी लेकिन चतुर चालाक नीरव ने उसे सर्टिफिकेट दिये बिना ही अपना उल्लू सीधा कर लिया बाहर में पॉल ने जब अंगूठी की जांच करवाई तो वो नकली निकली और उसके पैरो तले जमीन खिज़क ने लिए यो तो पॉल ने केलिफॉर्णिया की अदालत में नीरव के खिलाब 4.2 लाक डॉलर का मुकदमा दायर किया है लेकिन उसे क्या पता कि जो करोडों का चूना लगा चुका है वो इतनी जल्दी कहां हाथ आने वाला है इस बार के रहे बस इतना है अगली बार हम फिर हाजर होंगे कुछ ने खबरों के साथ तब तक हमें दीजे इजाज़त नमस्कार